और एक बड़ी खबर इस वक्त ये आ रही है कि rahul gandhi के उस बयान को लेकर बड़ा विवाद हो गया, बवाल हो गया, सियासत छिड़ गई है, जिसमें याद है rahul gandhi ने क्या कहा था। उन्होंने कहा था कि अगर मेरी बहन प्रियंका वाड्रा वाराणसी से चुनाव लड़ जाती तो मोदी दो से तीन लाख वोटों से हार जाते। बड़ी खबर यह है, गिरिराज सिंह ने बड़ा हमला किया है rahul gandhi पर। गिरिराज सिंह ने क्या कहा है कि गांधी परिवार के भगोड़े हैं rahul gandhi. गिरिराज सिंह ने कहा है कि गांधी परिवार के भगोड़े हैं rahul gandhi, खुद तीन बार लगातार हार का सामना किया, अब अपनी बहन को आगे कर दिया है। गिरिराज सिंह का बड़ा बयान, गांधी परिवार का भगोड़ा बताया rahul gandhi को। और rahul gandhi ने क्या कहा था आपको याद होगा। rahul gandhi ने कहा था कि दरअसल अगर मेरी बहन प्रियंका वाड्रा चुनाव लड़ जाती वाराणसी से तो मोदी दो से तीन लाख वोटों से हार जाते। हालांकि bjp पलटकर यह भी सवाल पूछ रही है कि प्रियंका वाड्रा को चुनाव लड़ने से किसने रोका था, नंबर एक। नंबर दो, सवाल यह भी पलटकर पूछा जा रहा है कि कहीं अपनी बहन की राजनीतिक कुर्बानी देने की कोई साजिश तो नहीं तैयार हो रही है परिवार के अंदर।
अगर ये लड़ गई होती तो आज हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री दो तीन लाख वोटों से वाराणसी का चुनाव हार जाते।
मोदी जी हारते हारते बच गए और प्रियंका जी अगर होती तो चार पाँच लाख वोट से वो जीत जाती।
चुनावों के नतीजे अगर पक्ष में आने लगे तो नेताओं के कॉन्फिडेंस का मीटर भी हाई होने लगता है। यही वजह है कि रायबरेली में rahul gandhi ने नरेंद्र मोदी को लेकर जो बयान दिया, उस पर bjp नेता अमित मालवीय ने करारा जवाब दिया है। अमित मालवीय ने एक्स पर लिखा है कि ये साफ है कि rahul gandhi प्रियंका वाड्रा से नफरत करते हैं। वो वाराणसी में प्रधानमंत्री के खिलाफ उन्हें खड़ा करके उनकी बलि चढ़ाना चाहते थे। अगर उन्हें जीत का इतना भरोसा था तो उन्होंने काशी से चुनाव क्यों नहीं लड़ा? वो रायबरेली क्यों भाग गए, जहां उनकी मां सोनिया गांधी एक दयालु मां की तरह खड़ी हो गई जो अपने बच्चे को स्कूल छोड़ने जाती है और कहा मेरे लड़के का ख्याल रखना, जबकि बहन प्रियंका वाड्रा खुशी से ताली बजा रही थी। दरअसल ग्यारह जून को rahul gandhi रायबरेली और अमेठी की जनता का आभार जताने पहुंचे थे। इसी दौरान उन्होंने pm modi को लेकर टारगेट किया था और कहा था कि वो वाराणसी से हारते हारते बचे हैं।
मैं आपको कहता हूं और बहन से कह रहा हूं, अगर ये लड़ जाती वाराणसी में, अगर ये लड़ गई होती तो आज हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री दो तीन लाख वोटों से वाराणसी का चुनाव हार जाते।
rahul gandhi के इस बयान को हवा दी दिल्ली से अपनी लोकसभा सीट हारने वाले उदित राज ने। दो कदम आगे बढ़ते हुए उन्होंने कहा कि अगर congress पूरी ताकत लगाती तो वाराणसी से अजय राय ही pm modi को हरा देते।
चार पाँच लाख वोट से वो जीत जाती। ये सम्मान के चला जा रहा कि और चला भी जाता है कि इस तरह से हाइप पर बनारस का चुनाव या ऐसे जगहों का चुनाव होता है कि अरे भाई हम विपक्षी भूमिका निभाने आए हैं, लेकिन यहाँ तो जीतने की भूमिका में आ गए थे। अगर हम लोग पूरी ताकत लगा दिए होते तो हो सकता है अजय राज ही हरा देते। तो जो जिसके चेहरे पर पूरा nda चुनाव लड़ा, उस चेहरे की आज ये हैसियत हो गई है।
वाराणसी से चुनाव लड़ा होता तो प्रधानमंत्री हार गए होते, क्योंकि मात्र डेढ़ लाख वोटों से प्रधानमंत्री जीते हैं और पहले कुछ राउंड में तो टीवी में खबर आ रही थी कि प्रधानमंत्री पीछे चल रहे हैं। तो मेरा मानना बिल्कुल है कि प्रियंका गांधी होती, rahul gandhi होते, अखिलेश यादव होते, यहाँ तक कि डिम्पल यादव भी होती, तो वो ये प्रधानमंत्री को हरा देते।
congress के इसी आत्मविश्वास पर अमित मालवीय के सियासी तरकश से एक के बाद एक कई तीर निकलने लगे। एक्स हैंडल पर उन्होंने लिखा, सच ये है कि गलती से कुछ सीट क्या मिल गई, rahul gandhi इसे संभाल नहीं पा रहे हैं। जिस तरह उन्होंने हारने के डर से अमेठी से चुनाव लड़ने से इनकार किया, उसी तरह उन्हें अभी भी नेता प्रतिपक्ष के रूप में पदभार संभालने का भरोसा नहीं है। चुनाव बीत चुके हैं, मोदी तीसरी बार शपथ ले चुके हैं, अब विपक्ष के पास यही मौके हैं।